एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला। आप एक दिन काम करेंगे और महीनों आराम करेंगे, ऐसे हैं कुछ आज के टिप्स एंड ट्रिक्स। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। पहले पर आए हैं तो जान भी जरूर कीजिएगा, हमेशा की तरह जो लाइक करते हो लाइक भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज की पहली टिप्स। जब भी चिप्स के पैकेट वगैरह बच्चे लोग खाते हैं या फिर बड़ी पैकेट हो ना, तो क्या होता है, थोड़ा बहुत खाते हैं, थोड़ा बहुत इस तरीके से बच जाती है। तो बचने के बाद दोस्तों अगर आप ऐसे ही छोड़ो तो इसमें चींटियाँ लग सकती है, या बिस्किट की पैकेट या फिर कोई भी ऐसी जो खाने की पैकेट फूड हो ना, उसके बारे में है ये ट्रिक। आप यहाँ पे क्या कर सकते हो दोस्तों, इसे देखिए इस तरीके से आपको दो तीन लेयर की फोल्ड लगानी है, ठीक है। अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे देखिए आप ना डबल साइडेड टेप ले लीजिए। इस तरीके से हमें डबल साइडेड टेप लगा देनी है यहाँ पे। अब इसके जो पीछे का पार्ट है ना, इसे हमें रिमूव कर देना। अब इस तरीके से लगाने के बाद दोस्तों इस तरीके से जो है एक और फोल्ड लगा दीजिए। अब देखिए दोस्तों जो ना इसमें बिल्कुल भी ये खुलेगी नहीं, ना ही इसमें हवा पास होगी और आपके खाने के सामान जो है ना बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे और बड़ी आराम से। तो कैसा लगा ये ट्रिक हमें ज़रूर बताइएगा। आशा करती हूँ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आए होंगे। मेरी अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से चूड़ियों से रिलेटेड। अक्सर जब भी हम लोग मार्केट से चूड़ियाँ लाते हैं ना, खासकर ये जो मैं बता रही हूँ वो कांच की चूड़ियों के लिए है, कुछ अदरवाइज दूसरे चूड़ियों के लिए नहीं। जब भी हम लोग मार्केट से इस तरीके से सुंदर सुंदर कांच की चूड़ियाँ लाते हैं दोस्तों, तो क्या होता है हम लोग जैसे ही पहनते हैं ना, ये बहुत ही जल्दी इसके मुंह जो है खुलने लगते हैं और ये बहुत ही जल्दी टूट जाते हैं, स्टोन वगैरह झड़ने लगते हैं। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, जिससे कि आपकी चूड़ियाँ जो ना ही जल्दी टूटेगी ना ही जल्दी ख़राब होगी। तो इसके लिए एक छोटी सी ट्रिक करनी है आपको, जब भी आप चूड़ियाँ पहन रहे हो उससे पहले ये कर लीजिए। यहाँ पे आपको लेना है एक paper foil, aluminium paper foil जो हम लोग लेते हैं ना, हमें क्या करना है, इसे इस तरीके से जो है इसमें हमें चूड़ियों को पैक कर लेनी है अच्छे से। ये देखिए अच्छे से हमें इसे कवर कर लेनी है। तो एक बार में इतनी सारी चूड़ियाँ नहीं आएगी, तो मैं थोड़ा-थोड़ा करके आपको दिखाती हूँ। तरीके से हमें पूरी तरीके से पैक करने के बाद क्या करना है दोस्तों, आपको क्या करना है, इसे जो है ना आपको इस तरीके से गैस पे रखना है। अब जो एल्युमिनियम फॉइल जो है ना दोस्तों बिल्कुल भी जलती नहीं है आग पे, आपने ध्यान दिया होगा। ना पकड़ के आप इसे डायरेक्ट ना पकड़ के इस तरीके से पकड़िए। अब इसे थोड़ी देर के अभी जो है ना दो मिनट के लिए इसे गर्म करना है। अब इसे बंद ऐसे ही छोड़ दीजिए। अभी काफ़ी ज़्यादा गर्म है, इसे बिल्कुल भी छूने की गलती मत कीजिए, नहीं तो आपका हाथ जल जा सकता है। तो इसे ठंडी हो जाए तब आप इसे खोल के देखिए, तब देखिए कि आपकी जो चूड़ियाँ जल्दी टूट जाती है वो काफ़ी हद तक जो है ना अच्छी पक्की वाली हो जाती है और जल्दी आपकी टूटेगी नहीं। तो अभी जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है, तो अभी मैं इसे नहीं छूऊंगी। अभी जो इसे ठंडा होने के लिए मैं इसे ही छोड़ देती हूँ। होप करती हूँ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आए होंगे। तो हमारी आज की जो अगली टिप्स है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से बॉटल से रिलेटेड। अक्सर क्या होता है दोस्तों, इस तरीके के जो बॉटल होते हैं ना, इसमें हमें सामान तो ले लेते हैं, लेकिन जब बारी आती है इसे कुछ सामान रखने के बाद या फिर इसे ख़त्म होने के बाद क्लीन करने की बारी आती है, तब जो है हमारा हाथ जो है ना इधर तक पहुंच ही नहीं पाती है। ये देखिए कुछ इस तरीके से इधर ही रह जाती है, तो अंदर तक क्लीनिंग कैसे करना ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो दोस्तों, इससे बड़ा ही आसान हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आप चम्मच ले लीजिए या फिर वो स्टिक, कोई भी ऐसी चीज़ ले लीजिए। अब क्या करना है, एक स्क्रबर ले लीजिए, आप इसे जो है इस तरीके से इसमें लपेट दीजिए, इसे फोल्ड कर दिया। अब इसे अटकाने के लिए दोस्तों आप यहाँ पे एक रबड़ का यूज कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों जो हाथ हमारा नहीं पहुँच पा रहा था, अब जो है बड़े ही अच्छे से क्लीनिंग करेगा और बहुत ही अच्छे से इसकी सफाई हो जाएगी। हमारा काम भी हो जाएगा, हमें हाथ डालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अब देखिए इस तरीके के जो डब्बे होते हैं ना, इसमें भी बड़े ही आराम से यहाँ पे आप आराम से इसे सफाई कर सकते हो। तो है ना ये कमाल के ट्रिक, कैसा लगा ये आइडिया हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो मेरी अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से जब जैम के बॉटल खाली हो जाते हैं ना, तब इसे साफ़ करने की बारी होती है। हम लोग इसे कुछ रखना पसंद, क्योंकि ये जो है ना जार होते हैं, कांच के होते हैं, तो बहुत ही अच्छा होता है। तो इसे साफ़ करने के लिए दोस्तों बहुत सारे तरीके देखे होंगे आपने, बट जो मैं आज तरीका बता रही हूँ इसे छुड़ाने, इसका लेवल हटाने के लिए, जब आप इसे नए नए में इसे लेकर आते हो ना, तो बड़े ही आपको ना ही आपको गर्म पानी करने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही कुछ और। बस यहाँ पे देखिए ये जो होते हैं ना, आप एक बार अच्छे से एक जगह कट लगा लेंगे ना, ये कुछ देखिए, हाँ ये देखिए हमारा कट जो है लग चुका है। अब दोस्तों एक बार अगर अच्छे से ये पकड़ा जाती है ना, तो आपको ना ही गर्म पानी में डालने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही कुछ और करने की ज़रूरत पड़ेगी। बड़े ही आराम से जो है इसके पूरे के पूरे जो है कवर रिमूव हो जाते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। ये देखिए ना ही इसमें कोई चिपचिपाहट रहती है, ना ही कुछ और रहती है। अब इसे जो है आप अच्छे से पानी डाल के अच्छे से धो सकते हो। तो देखा होगा आपने कि जो है कप वगैरह से जो है ना हम लोग चाय या कॉफ़ी पीते हैं ना, तो इसमें जो है ना एक अजीब सी स्मेल रह जाती है। और ये जो जैम वाले बॉटल होते हैं ना, जब ये नए रहते हैं, खाली होने के बाद ना इसमें जैम की स्मेल बाद में बहुत दिनों तक रह जाती है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, तवे को चढ़ा देना है इस तरीके से गैस पे और गर्म कर देना है। इसे एक से एक आम एक मिनट के लिए इस तरीके से ऐसे ही रख दीजिए। और देखिए कि इसकी गर्माहट जो है ना, इसकी सारी स्मेल अपने आप जो है गायब हो जाती है। बड़े ही आराम से आपको कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो कैसा लगा ये ट्रिक हमें ज़रूर बताइए। ये जो तरीका है दोस्तों, आप रोटी बनाने के बाद जो तवा जो है ना काफ़ी ज़्यादा देर तक गर्म रहती है, तो आप उस तरीके से भी करेंगे ना तो आपकी गैस की बचत होगी और आपका काम भी हो जाएगा। तो होप करती हूँ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आए होंगे। तो हमारी अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से देखिए साबुन से रिलेटेड। अक्सर क्या होता है, साबुन तो हम लोग निकाल के यूज कर लेते हैं, लेकिन जो इसके कवर होते हैं ना हम लोग ऐसे ही फेंक देते हैं। लेकिन दोस्तों ये जो वीडियो मैं बता रही हूँ इसे देखने के बाद आप इस इसके कवर जो है ना ये भी बिल्कुल भी फेंकना पसंद नहीं करें। साबुन चाहे जो भी हो, लेकिन इसकी खुशबू बड़ा ही अच्छा होता है। अगर और आपके पास और भी दूसरी साबुन है ना तो उसके भी खुशबू बड़े ही प्यारे होते हैं। दोस्तों हम लोग साबुन तो यूज कर लेते हैं, लेकिन रह जाती है ये कवर। तो दोस्तों ये जो ट्रिक बता रही हूँ इसे देखने के बाद आप जो है ना कवर बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे। तो इसके यूज कैसे करना है दोस्तों चलिए बताती हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इस तरीके के जो होते हैं ना पाउडर, जो कि जिसमें कि खुशबू होती है बड़े ही प्यारे वाले, तो आप यहाँ पे जो कोई भी एसिड पाउडर ले लीजिए, टेलकम पाउडर, जिससे कि बड़े ही अच्छे खुशबू होते हैं।
तो दोस्तों ये जो मेरा सैंडल वाला है ना, इससे बड़ा ही प्यारा खुशबू आता है मुझे। सैंडल की खुशबू जो है ना, सैंडलवुड की, वो बड़े ही प्यारे लगते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, इसमें जो है ना कुछ इसमें पाउडर को ट्रांसफ़र कर दूँगी, ये कुछ इस तरीके से अच्छे से इसे भर देना। पूरा नहीं भरिए, लेकिन हाँ थोड़ा क्वांटिटी में इसमें डाल दीजिए। इसमें मैंने अच्छी खासी मात्रा में जो है इसे डाल दिया। अब क्या करना है दोस्तों, इसे जो है ना इस तरीके से हमें इसके पैक कर दो, जैसे कि पहले से साबुन पैक था ना, हमें उसी तरीके से इसे पैक कर देना। अब पैक करने के लिए इसे इस तरीके से लगाने के लिए हमें यहाँ पे एक सेलो टेप लगानी पड़ेगी। दोस्तों इस तरीके से आप एक यहाँ पे सेलो टेप यूज कर लीजिए, जिससे कि ये पूरी तरीके से पैक हो जाएगा, बिल्कुल भी जो है आपका पाउडर बाहर नहीं गिरेगा। तो अभी तो दोस्तों ये देखिए, इसे मैंने बहुत ही अच्छे से पैक कर दिया। अब जो है साबुन पाउडर जो है इसमें से बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी। अब दोस्तों ये तो पूरे तरीके से सील हो चुका है, लेकिन दोस्तों अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एक पतली सी सुई ले लीजिए। इससे जो है ना हल्के हल्के एक इस तरीके से पत, सुई जो है तो बहुत ही पतली होती है, इसमें इस तरीके से हल्की हल्की होल कर लेना इस तरीके से। देखिए अब इसका यूज जहाँ भी करेंगे ना बड़ा ही प्यारा सा स्मेल आएगा। अब इसका यूज कैसे करना है दोस्तों, दोस्तों इसका यूज मैं दो तरीके से आपको बताऊंगी, जो भी आपको पसंद है वो तरीका आप अपना सकते हैं। अक्सर क्या होता है दोस्तों, हमारे घर के जो टॉयलेट होते हैं ना, वो क्या होता है ना डेली यूज की वजह से उसमें से स्मेल आती है। आप कितना भी उसी क्लीन कीजिए ना, थोड़ी बहुत स्मेल जो है आती ही रहती है। लेकिन दोस्तों जब इसका यूज़ करेंगे ना तो उस वो भी समस्या है जो ख़त्म हो जाएगी। क्या कर
तो इसका पहला जो यूज कर रही हूँ मैं वो है इस तरीके से आप अपने अलमारी में जो है ना कपड़े सजा के रखते हैं तो क्या होता है रखे रखे ना उसमें एक बैड सी स्मेल आ जाती है, सीलन वाली स्मेल आ जाती है। तो आप इस तरीके जब पैकेट बना के कपड़ों के बीच में रख देंगे ना तो बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती रहेगी। इसकी खुशबू से जो फफूंद कीड़े मकोड़े जो होते हैं ना वो भी नहीं आएंगे, बहुत ही अच्छे से काम करता है। दूसरा तरीका है दोस्तों, यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, जो जो टॉयलेट के जो फ्लैश टैंक होते हैं ना, आप इसमें डाल दीजिए। अब जब भी अगली बार फ्लैश दबाएंगे ना तो इसके जो है ना बहुत ही अच्छी सी स्मेल आएगी और आपके जो बाथरूम हमेशा फ्रेश फ्रेश फील होगा। तो कैसा लगा आज का इस सारे टिप्स एंड ट्रिक्स हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching. दुनिया आप हमारे चैनल को दुनिया के कौन से कौन से देख रहे हैं ये भी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए।